हेलो स्टूडेंट, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल mindSoft techno में। स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं IGNOU के दिसंबर 2023 टर्म एग्जाम के एग्जामिनेशन फॉर्म के बारे में। आपको बताएंगे आज की इस वीडियो में कि आप में से कौन से स्टूडेंट एलिजिबल हैं, कौन-कौन अप्लाई कर सकते हैं IGNOU के दिसंबर 2023 टर्म एग्जाम में, Assignment सबमिट करना अनिवार्य है या फिर नहीं, एग्जाम फॉर्म की fees क्या रहेगी, साथ ही साथ बेस्ट सेंटर क्या रहेंगे एग्जामिनेशंस के लिए, क्या आपके एग्जाम एग्जाम सेंटर्स पर नहीं आपके स्टडी सेंटर पर होते हैं या फिर कहीं और होते हैं। आज की इस वीडियो में डिटेल में बात करेंगे, साथ ही साथ आपको बताएंगे एग्जामिनेशन फॉर्म की Last date of submission के बारे में। आज की इस वीडियो में कंप्लीट डिटेल मिलेगी आपको दिसंबर 2023 टर्म एग्जाम के एग्जामिनेशन फॉर्म की। सो वीडियो के एंड तक जरूर से देखना। साथ ही चैनल पर पहली बार आए हो, मेक श्योर आप चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबा लें ताकि लेटेस्ट अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे। आइए स्टूडेंट बात करते हैं एक एक करके सभी पॉइंट्स पर। फर्स्ट ऑफ ऑल बात करते हैं कि आप में से कौन से स्टूडेंट ऐसे हैं जो इस एग्जामिनेशन फॉर्म को फिल कर सकते हैं और किनका फिल करना या फिर फिल करने का ऑप्शन ही नहीं आएगा। सो फर्स्ट ऑफ ऑल वो सभी स्टूडेंट यहाँ पे समझ लीजिए जो IGNOU के न्यू स्टूडेंट है। IGNOU आपके साल में दो बार एग्ज़ाम कंडक्ट करता है। अब डिपेंड करता है आपका सेमेस्टर बेस्ड प्रोग्राम है तो आपके हर छः महीने बाद एग्ज़ाम दे सकते हो, बट अगर आपकी एनुअल मोड प्रोग्राम है तो आपका एनुअली एग्ज़ाम कंडक्ट होता है, बट बैकलॉग के एग्ज़ाम आप आफ्टर सिक्स मंथ भी दे सकते हैं। ओके, हम बात करें दिसंबर 2023 टर्म एग्ज़ाम की, तो इसके लिए Eligibility क्राइटेरिया क्या है वो समझिए। अगर आपने IGNOU के अंदर किसी भी बैचलर डिग्री प्रोग्राम या फिर पोस्ट ग्रेजुएट प्रोग्राम यानी कि मास्टर डिग्री प्रोग्राम में जनवरी 2023 सेशन के अंदर फ्रेश एडमिशन या री रजिस्टर्ड किया आपने सेकेंड ईयर या थर्ड ईयर के लिए, तो आप लोग एलिजिबल हैं, आप इस एग्जामिनेशन फॉर्म को फिल कर सकते हैं। इसके बाद में सेकेंड पॉइंट की हम बात करते हैं जो कि ऐसे स्टूडेंट के लिए है जिन्होंने डिप्लोमा प्रोग्राम या पीजी डिप्लोमा प्रोग्राम में जनवरी 2023 सेशन के अंदर फ्रेश एडमिशन लिया है, रजिस्टर्ड किया है, तो आप लोग भी इस एग्ज़ाम फॉर्म को फिल कर सकते हैं। अब बात करते हैं सर्टिफिकेट प्रोग्राम की और सेमेस्टर बेस्ड प्रोग्राम्स की। तो अगर आपका प्रोग्राम सेमेस्टर बेस्ड है या फिर आपने यूजी सर्टिफिकेट प्रोग्राम या पीजी सर्टिफिकेट प्रोग्राम के अंदर जुलाई 2023 सेशन के अंदर फ्रेश एडमिशन लिया है या रजिस्टर्ड किया है, तो आप लोग भी इस एग्ज़ाम फॉर्म को फिल कर सकते हैं। इसके बाद में बात आती है उन सभी स्टूडेंट्स की जिनका बैकलॉग है। देखो, बैकलॉग को लेकर ऑलरेडी हम बात कर चुके हैं, लेकिन अगर आपकी बैकलॉग है तो आप लोग भी दिसंबर 2023 टर्म एग्जाम को फिल कर सकते हैं, यानी कि इस एग्ज़ाम को फिल कर सकते हैं। ओके, साथ ही साथ उन स्टूडेंट को भी एग्ज़ाम फॉर्म फिल करना सही रहेगा उनके लिए जिनका रिजल्ट पेंडिंग है, because result अगर आपका पेंडिंग है किसी एक पर्टिकुलर कोर्स का और अगर आपको लगता है कि यार इसमें चांस हो सकता है कि शायद पास ना हो पाए, तो आप लोग एग्ज़ाम फॉर्म फिल कर देना उस कोर्स का, because आप लोग लेट fees से बच जाएंगे जो कि काफ़ी ज़्यादा पड़ती है। अब बात करते हैं एग्जामिनेशन fees के बारे में।
तो एग्ज़ाम fees की हम बात करें तो बहुत ईजीली आप यहाँ पे समझ सकते हैं। देखिए, अगर आप थ्योरी कोर्सेज़ के लिए एग्ज़ाम fees भर रहे हैं तो टू हंड्रेड fees पर कोर्स रहती है थ्योरी कोर्सेज़ की। वहीं जो प्रैक्टिकल कोर्सेज़ है उसके लिए अगर आपका जो कोर्स है वो फोर क्रेडिट तक का है तो आप थ्री हंड्रेड पे करेंगे। अगर आपका फोर क्रेडिट से ज़्यादा का कोर्स है तो फाइव हंड्रेड fees पर कोर्स आपको पे करनी होगी। इसके अलावा यहाँ पे प्रैक्टिकल्स को लेकर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट भी मैं ऐड करना चाहूँगा जो कि बीएससी जी के स्टूडेंट्स के लिए है। तो बीएससी जी के स्टूडेंट्स को कोई भी एग्जाम फॉर्म फिल नहीं करना होता है अपने प्रैक्टिकल कोर्सेज़ के लिए, ओनली थ्योरी कोर्सेज़ का आपका एग्जाम फॉर्म फिल करना है। वहीं बीए साइकोलॉजी अगर आपके पास में है तो आपको एग्जाम फॉर्म फिल करना है और उसकी जो रिसिप्ट है उसे संभाल के रखना है because वो आपकी एग्जामिनेशन के दौरान काम आने वाली है। प्रोजेक्ट्स की fees की हम बात करें तो इसमें अगर आपका कोर्स फोर क्रेडिट तक का है तो थ्री हंड्रेड, अगर फोर क्रेडिट से ज़्यादा का कोर्स है तो फाइव हंड्रेड fees पे करनी होगी। अब बात करते हैं असाइनमेंट्स के बारे में, क्या एग्जाम फॉर्म फिल करने के लिए Assignment सबमिट करना कंपलसरी है या फिर नहीं। यहाँ पे सवाल इसलिए भी आता है because अगर आप देखोगे जो प्री रिक्वेस्ट सबमिशन है एग्जाम फॉर्म्स के लिए, यानी कि एग्जाम फॉर्म फिल करने के लिए आपको ये कंडीशन है फुलफिल करनी है। जैसे सेकंड पॉइंट पे आप देखिए, required number of assignment in the course must have been submitted by the due date whenever wherever applicable as per the provision of your program. That means अगर आप एग्जाम फॉर्म फिल कर रहे हैं अभी और Assignment को बाद में भी सबमिट करते हैं तो कोई इशू नहीं होगा, because यहाँ पे पता ही क्या है, यहाँ पे गिवन है कि आपको एग्जामिनेशन में अपेयर होने से पहले जो भी टर्म एग्जाम के लिए आप सबमिट कर रहे हो एग्जाम फॉर्म, उसी के लिए आपको Assignment सबमिट करना as per the last date आपके लिए कंपलसरी रहेगा। बट अगर आपकी बाई चांस ऐसा होता है कि Assignment नहीं हो पाते हैं, आप नेक्स्ट टर्म एग्जाम में दे सकते हैं, बट उससे क्या होगा, आपका टाइम ही लॉस होगा। सो, जिस भी टर्म एग्जाम में आप एग्जाम देने वाले हो Assignment को सबमिट कर दो ताकि आपके मार्क्स भी अपडेट हो जाएं और आपकी माइंड में डाउट ना रहे कि यार अभी भी नॉट कंप्लीटेड शो क्यों कर रहा है, because reason ये भी होता है कि Assignment के मार्क्स अपडेट नहीं होते जिस वजह से आपका नॉट कंप्लीट शो होता है। ओके, हमने बात कर ली आपके एग्जामिनेशंस के बारे में, fees के बारे में, Assignment के बारे में और एग्जाम फॉर्म की Eligibility क्राइटेरिया के बारे में। अब बात आती है Last date of submission की। Last date of submission की बात करें तो विदाउट लेट fees है आपकी तीस सितंबर दो हज़ार तेईस। वहीं फाइव हंड्रेड fees लेट fees के साथ में जो आपकी Last date रहेगी वो एक अक्टूबर से लेकर बीस अक्टूबर तक रहेगी। जो फाइनल Last date रहेगी जिसमें आपको ग्यारह सौ रुपये लेट fees देनी है, जो कि आपकी रहेगी इक्कीस अक्टूबर से लेकर इकतीस अक्टूबर दो हज़ार तेईस तक। अब बात आती है एग्ज़ाम सेंटर्स की, कौन सा Exam centre बेस्ट है, कौन सा आपको फिल करना चाहिए। देखिए एग्ज़ाम सेंटर्स की लिस्ट आप यहाँ पे देख सकते हैं। दिल्ली में जितने भी एग्ज़ाम सेंटर्स बनाए गए हैं उन सभी की लिस्ट है। अब मैं यहाँ पे एक पॉइंट क्लियर आउट कर दूँ उन सभी स्टूडेंट्स को जिनके माइंड में ये कन्फ्यूज़न होती है कि सर हमारे एग्ज़ाम कहाँ पर होंगे, क्या स्टडी सेंटर पर होंगे या आरसी पर होंगे। तो देखो Exam centre आपको चॉइस होती है, जो भी आपको सिलेक्ट करना है वो आप यहाँ से कर सकते हैं। अब सेंटर्स आप कैसे चेक करेंगे, तो देखिए ये लिस्ट जारी होती है जिसमें आप देख सकते हैं कि भाई हमारे नियर बाई कौन सा सेंटर्स पड़ रहा है, उसे आप फिल कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखो कई सारे आपके एग्ज़ाम सेंटर्स हैं जो आप इजीली फिल कर सकते हैं। अब इन एग्ज़ाम सेंटर्स की लिस्ट है, इसके अकॉर्डिंग आपको एग्ज़ाम फॉर्म फिल करना है। और यहाँ पे क्लियर आउट कर दूँ, आपके स्टडी सेंटर्स पर भी एग्ज़ाम होते हैं, बट आपको सिलेक्ट करना होता है, चॉइस मिलती है। सो टेंशन नहीं लेनी है कि आपकी सिर्फ Exam centre आपका स्टडी सेंटर होगा। कोई भी Exam centre आप अपनी चॉइस से सिलेक्ट कर सकते हैं जो अवेलेबल हो, जिस पे सीट्स वेकेंट हो। ओके, तो ये है इन्फॉर्मेशन आपके एग्जामिनेशन फॉर्म के बारे में जो कि दिसंबर 2023 टर्म एग्जाम के लिए रहने वाला है। तो स्टूडेंट ये थी कंप्लीट डिटेल, होप कि आपको क्लियर आउट हुआ होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई तो लाइक कर देना। बाकी आपको जानना है Assignment के बारे में और डिटेल में या एग्जाम से रिलेटेड और इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप इन वीडियोस को देख सकते हैं जिसमें डिटेल में हमने बात की है, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है आप सभी स्टूडेंट्स के लिए। बाकी आज की इस वीडियो में इतना ही। पसंद आई तो लाइक कर देना, शेयर कर देना। ऐसी और वीडियोस पाने के लिए चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक और अपडेट एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बाय दोस्तों।